हाई फ्रेंड्स मेरा नाम है कलपेश करग और अपने इस वीडियो में आप सभी का में वेलकम करता हूं दोस्तों आज के इस वीडियो में हम सिखने जा रहे हैं कि फेस्बुक का एकाउंट कैसे डिलिट किया जा सकता है हो सकता है आपने एक से ज़्यदा फेस्बुक के एकाउंट बना दिये या फिर कोई ऐसा एकाउंट है जिसको आप नहीं चाते कि वो रहे फेस्बुक पर तो इसमें हम देखेंगे कि फेस्बुक एकाउंट को डिलिट करने का क्या प्रोसर्स है सबसे पहले आपको फेस्बुक में लॉग इन करना होगा चलिए मैं लॉग इन कर लेता हूं इमेल आइडी और पास्वर्ट डाल देता हूं यहां पर मैंने यहाँ पर auto login कर रखा है तो email id और password आ गया है यहाँ पर मैं login कर लेता हूँ अब यह जो arrow दिख रहा है इसके उपर आप click करेंगे अब दिखेंगे यहाँ पर लिखा हुआ है setting तो आप इस setting के उपर click करें अब आप देखेंगे कि आपके सामने कुछ इस तरह का interface खुल कर आएगा अब यहाँ पर देखें लिखा है manage account, modify your legacy, contact setting और deactivate your account तो आप इसके उपर click करेंगे अब देखें कुछ इस तरह का page आपके सामने open होगा इसको आप थोड़ा सा नीचे scroll down करें अब देखें यहाँ पर लिखा है deactivate your account तो यहाँ पर आप click करेंगे अब यह आप से password मांग रहा है तो आप एक बर फिर से यहाँ पर अपना password डालेंगे और continue करेंगे अब दिखें फाइनली आपके सामने कुछ इस तरह का page आएगा यह आपको पूछ रहा है are you sure you want to deactivate your account मतलब एक बर फिर से आप से confirmation ले रहा है deactivate your account with disable your profile and remove your name and photo from the things you have shared on facebook some information may still be visible to others such as your name in their friend list and message that you have sent तो अब देख लिजिए यह आपसे एक reason पूछ रहा है कि आप किसलिए इसको deactivate करना चाहते हैं this is temporarily I will be back अगर आप temporarily इसको बंद करना चाहरे हैं तो यहाँ पर click करें ताकि आप वापस इसको open कर सकें I spend too much time using this facebook मैं बहुत जादा time spend करता हूँ facebook पर इसलिए बंद करना चाहरा हूँ यहाँ पर सारे अलग-अलग कारण दे रहें कोई भी एक कारण आप यहाँ से select करेंगे और यहाँ पर नीचे देखिए यहाँ पर लिखा है opt-out receiving future future email from facebook तो आप यहाँ से बाहर निकलना चाहते हैं facebook के जो आपके email आते हैं keep using messenger अगर आप messenger यूज करना चाहते है तो यहाँ पर टिक कर सकते हैं और finally आप यहाँ पर deactivate पर click करेंगे तो आपका यह account है वो यहाँ से delete हो जाएगा दोस्तो यह मेरा official account है इसको मैं delete नहीं कर सकता सिर्फ demo आपको दिखा रहा हूँ यह final step है अगर आप delete करना चाहते हैं तो यहाँ से deactivate पर click कर दें तो वो account वहाँ से गया हो जाएगा दोस्तो यह पूरा process था आपका Facebook account delete करने का अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और शेयर करें और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें क्योंकि इसी तरह के उप्यों की वीडियो में आपके लिए लेकर आता